Dasvi का ट्रेलर देखा मैंने, सीधा दिल पर अटैक। यार मेरे से भी Dasvi बहुत मुश्किल से पास हुई थी। हाँ यार सच्ची, but now I am PD. PD मतलब पोस्ट ग्रेजुएट। भाई अगर ऐसा नेपोटिज्म होता है तो we are ready, we have no issue, हमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। एंड I am sure आप सब लोगों को भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अब कह सकते हैं कि अभिषेक के अंदर बच्चन साहब के पूरे गुण समा चुके हैं। जब फिल्म का पोस्टर आया था तभी से मैं एक्साइटेड था, पर ट्रेलर देखकर छाती चौड़ी हो गई। फिल्म का आइडिया कहीं ना कहीं हरियाणा प्रदेश के पूर्व सीएम साहब की जिंदगी से लिया गया है, पर वो उस वक्त बयासी साल के थे, पर दोनों पर इल्जाम सेम होता है जो इसमें अभिषेक कैरेक्टर प्ले कर रहे हैं और हरियाणा के सीएम पर। ट्रेलर का पहला सीन ही इतना जबरदस्त है, जाट और जाट की चौधराहट, अरे ये तो राइम बन गई। जो आदमी जेल के अंदर सिर झुका कर नहीं जाना चाहता उसके एटीट्यूड का लेवल का अंदाजा लगा सकते हो। चौधरी साहब की जेल में मुलाकात होती है असली जटनी से, मतलब कि जाट पुलिस वाली से, जो कि है YamiGautam. YamiGautam को घंटा फर्क नहीं पड़ता कि एक सीएम साहब को जेल हुई है, उसके लिए वो एक कैदी ही है। चौधरी साहब को सनक चढ़ती है Dasvi पास करने की, फिर असली खेल चालू होता है। यहां पर चौधरी साहब Dasvi की तैयारियों में जुटे हैं, वहां उनकी बीवी nimratkaur सीएम की कुर्सी से चिपक कर बैठने की कसम खाए बैठी है। देखो यार, ये फिल्म हमारे को एक सोशल मैसेज भी देगी, ये फिल्म हमारे को सिखाएगी कि अगर नेता पढ़ लिख कर नेतागिरी करें तो समाज की सूरत बदल सकती है। देखो यार, एजुकेशन ही एक ऐसा रास्ता है जो देश को, समाज को असली मंजिल पर ले जा सकता है। AbhishekBachchan बहुत जच रहे हैं यार, वेट बहुत लूज किया उन्होंने, जो लाइन दिख रही है बियर्ड खूब जच रही है उनके ऊपर, और क्या जाट टोन पकड़ी है, देखकर मजा आ जाता है। उन्होंने जो करेक्टर सेंट्रिक रोल पकड़ने शुरू किए हैं ये काबिलियत तारीफ है। पहले उन्होंने लूडो, बॉब विश्वास और अब Dasvi. शानदार यार अभिषेक, आपको मानना पड़ेगा, वेरी गुड। YamiGautam जितनी कमाल दिखती हैं उतनी कमाल की अदाकारा भी हैं। इस फिल्म की एक्स फैक्टर होंगी nimratkaur. मैं अभी आपको बता सकता हूं फिल्म में उनका रोल सबसे ज्यादा बढ़िया होगा और चौंकाने वाला होगा। यह ट्रेलर अच्छा है, बहुत शानदार है। My rating for this trailer 3.5 star. I am very excited to see this film on Netflix. यार अगर ऐसी फिल्में बनेंगी तो हमें कोई दिक्कत नहीं है बॉलीवुड से, ये बॉलीवुड का बदला हुआ रूप है। तो दोस्तों अगर वीडियो में कुछ अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना, बेल आइकन को हिट करना ताकि आने वाले सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। Thanks for watching.